अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैंने ये कुछ ड्रेस स्टिच किए हैं जिसके डिज़ाइन मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो पहले इन सबको रख देते हैं साइड में और अब मैं आपको एक एक करके इसकी डिज़ाइन दिखाती हूँ। ये पहला पीस है मेरे पास, ये मेरे पास प्लेन कपड़ा था तो इसमें मैंने वाइट लेस के साथ इसको डिज़ाइन किया है। यहाँ पर गले पर जिगजैग लेस के साथ ये मैंने मोती बटन अटैच किए हैं और ये साइड में यहाँ पर मैंने जॉइंट लेस अटैच की है और ये स्लीव्स पर भी जॉइंट लेस के साथ ये मैंने चौड़ी वाली लेस भी लगाई है और यहाँ पर दामन में भी सेम तरीके से मैंने लेस लगाई है, बस यहाँ पे पिंटेक्स दिए हैं और यहाँ पर चौक में भी जिगजैग लेस देकर पलटे के साथ इसको अटैच किया है और ये बैक साइड में जॉइंट लेस और नीचे मैंने चौड़ी वाली लेस नहीं लगाई, इसमें मैंने जिगजैग लेस ही दी है। और ये पैंट है, पैंट में मैंने सिर्फ ये चौड़ी वाली लेस लगाई है और इसको सिंपल तरीके से ही मैंने रेडी किया है। और ये देखिए, ये दुपट्टा मैंने डाई करवाया है। इस तरह से डबल कलर में डाई करवाने से ये दुपट्टा सूट में बिल्कुल मैच हो गया है। और ये देखिए, ये है इसका ओवरऑल लुक। तो मैंने इस तरह से प्लेन कपड़े को वाइट लेस के साथ डिज़ाइन किया है। ये आप इसका फुल लुक देख सकते हैं। और अब मैं आपको सेकंड पीस दिखाती हूँ। अब ये देखिए, ये सूट मेरे पास embroidery वर्क और सीक्वेंस के साथ ये इस तरीके का सूट मेरे पास था। गला मैंने यहाँ पर सिंपल ही रखा है और यहाँ पर स्लीव्स में कुछ भी वर्क नहीं था, तो इसको मैंने एंकर थ्रेड के साथ लेस के साथ इस तरह से रेडी किया है। ये देखिए, दोनों स्लीव्स पर मैंने इस तरीके की डिज़ाइन की है और यहाँ पर कुर्ती की दामन में भी मैंने वही डिज़ाइन की है। एंकर थ्रेड से एक एक इंच दूर इस तरीके से silai लगाकर दोनों साइड लेस लगाई है। बैक साइड इसकी सिंपल ही रखी है। फ्रंट साइड की इसकी लेंथ कम थी, इसीलिए मैंने इस तरीके की डिज़ाइन यहाँ पे बनाई है। और जो डिज़ाइन यहाँ पर कुर्ती में बनाई है वही सेम डिज़ाइन मैंने पैंट में भी बनाई है। तो ये देखिए, ये आप इसकी पैंट भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आपके ड्रेस की लेंथ भी कम है तो आप भी इस तरीके की डिज़ाइन अपने ड्रेस में कर सकते हैं। और देखिए, ये यहाँ पर इसकी ओवरऑल लुक है। ये इस तरीके से मैंने इसको रेडी किया है। और अब मैं आपको इसका दुपट्टा दिखाती हूँ। ये देखिए, ये इस तरीके का इसका दुपट्टा है, लेकिन दुपट्टे पर मैंने कोई लेस नहीं लगाई। दुपट्टे को मैंने इसी तरीके से सिंपल ही रखा है। और ये देखिए, ये एक और ड्रेस है मेरे पास। ये कॉटन Pakistani suit है और यहाँ पर ये जो पेच है ये अलग से आया था, इसको मैंने पीको मशीन से अटैच किया है। और इस तरीके का पेच पीको मशीन से किस तरह से अटैच होता है उसकी फुल डिटेल video मेरे चैनल पे अवेलेबल है, आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। और ये देखिए, ये मेरे पास लाइक्रा में अलग से कपड़ा था तो ये यहाँ पर स्लीव्स में मैच हो रहा था, तो इसको मैंने यहाँ पर जॉइंट लेस के साथ अटैच किया है ये दोनों स्लीव्स में। और दामन में भी यहाँ पर भी कुर्ती की लेंथ कम थी तो ये मैंने अलग से कपड़ा लगाकर इसकी लेंथ को भी बढ़ा लिया है। और यहाँ पर ये कपड़ा लगाने से इसकी डिज़ाइन भी अच्छी लग रही है।
और ये देखिए, अब आप इसकी पैंट भी देख सकते हैं। यहाँ पर भी मैंने ये ब्लैक और वाइट कपड़े को इस तरह से कट करके दो पट्टियाँ लगाई है। और अब मैं आपको इसका दुपट्टा दिखाती हूँ। ये देखिए, ये है इसका दुपट्टा जो कि हमारी डिज़ाइन में बिल्कुल मैच हो रहा है। ये आप देख सकते हैं। ये कॉटन फैब्रिक नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने यहाँ पर ये सिर्फ इसका कलर मैच हो रहा था, इसीलिए मैंने ये लाइक्रा फैब्रिक को कॉटन ड्रेस पे अटैच किया है। और ये देखिए, ये एक और ड्रेस है मेरे पास, ये सिंपल कॉटन सूट है और ये इसकी बॉर्डर इस तरीके की थी, तो यहाँ पर गले पर मैंने इसको अटैच करके उसकी किनारी पर वाइट लेस लगाई है और स्लीव्स में इस तरीके से बॉर्डर की यहाँ पर सीधी लाइन लेकर नीचे मैंने वाइट लेस अटैच की है और यहाँ पर इसके दामन में भी वाइट लेस अटैच की है और चौक पे मैंने पेंट के कपड़े का पलटा लगाकर वहाँ पर भी वाइट वाली पतली लेस अटैच की है। और ये देखें, यहाँ पर इसकी पैंट में मैंने कोई डिज़ाइन नहीं की है, इसकी पैंट को मैंने सिंपल ही रखा है। तो ये यहाँ पर आप इसकी पैंट के साथ इसका ओवरऑल लुक देख सकते हैं कि ये किस तरीके से रेडी हुआ है। और ये इसका दुपट्टा है जो कि पैंट की डिज़ाइन में मैचिंग है। और ये देखें, ये पूरा सूट है। और अब ये एक और कुर्ती है मेरे पास। आ, ये कपड़ा मैंने अलग से लिया था, ये ड्रेस का कपड़ा नहीं है। और इसको मैंने पैनल में कुर्ती बनाई है। ये देखिए, इसकी पैनल में मैंने यहाँ पर ब्लैक कलर में लेस ली है और स्लीव्स को मैंने यहाँ पर सिंपल ही रखा है। और इसके चौक और दामन में मैंने पैंट के कपड़े का पलटा लगाया है और दामन में भी लेस अटैच की है। और ये देख सकते हैं आप, ये इसकी पैंट है। ये इस तरीके से थोड़ी सी लूज़ पैंट मैंने यहाँ पर रेडी की है। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे क्लिक करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।